वाहे गुरु जी का खाल सा, वाहे गुरु जी की फते, गुरुमुक प्यारेओ, आप जी सारे चड़दी कला विच होगे, उमीद कर देया, गुरु सहिप जी दे चरना चरदास कर दे, हां महराज आप जी ने मिशा चरदी कला विच रखा, गुर्मुक प्यारेों आपजी नूँँ बेंती किती सी स्वेरे ज़ोदो टेलिग्राम ते मेसिज ड्रोप केता सी वाई गरुजी कि वाई गरुजी आज जुरूरी विचार आप जी दुर चर्ना च बेंती विचार आप ये रखना चान्या आप जी जुरूर शामलोयो संगत देविच विचार वॉईगूरूजी गुरुमत विचार गुरु सहिटओ जी दी बाक्षिश गुरूजी बहुत देना तो आप टेलिग्राम सेशन दीवेच विचार नहीं किता आप नाम बंद कीते ही सारे फोकेस्ट सीगे अज गुरु साहिव जी ने होकम करके वाई गुरु जी आप जी जो विचार करनू के है आप वाई गुरु जी आप जी दे चलना ची और रखना चानने आजी आप जी त्यान नर वाई गुरु जी सारे सरवन करे हो उन वाईगरुजी अपा गल कर देयां जो सानु स्वास देगे जिन्दा रख रेहा है अकाल पुरक माराज कहन दे हन की उसनों पहला मेल लवो उस दी सेवा वेच पहला हाजर हो ते उस तो बाद दूज्या काम करो जे कर मालक स्वास दे रहा है वाईगरुजी सानु ता साथा जीवन है संसार है कारबार है नहीं ता कुछ भी नहीं माराज गुरबानी वेच फरमाऊं देहान हम आदमी हैं एक दमी मौलत महत न जाना नानक बिन्वेति से सरेव जाके जी पराना असी उस मालक देशन मुख ते हुकम वेच चलना हुन्दा है वाईगरुजी जो सानु सुआस देखना हुन्दा है कि सानु सुआस कितों आरे हैं साथा सरीर उस दा सरगुन रूप है ते निर्गुन वेच सुआस दे रहा है ऐस द्रिष्ट मान शरीर नो अस्थूते निर्गुन खाली खला नो सुखम केहा है वाईगरुजी अग्गे अप ऐस ते विचार किता सी सुखम में जाने अस्थूल मारत को कम कर दे रहें सरगुन निर्गुन विच्चो पैदा होया है वाईगरुजी अकार निराकार विच्चो पैदा होया हैं असे देख दे हां कि सानु स्वास सामने तो आ रहे हैं सानु निर्गुन विच्चे स्वास दे रहे हैं वाईगरुजी जदो आपअ आप जी अगर अपने अखा नार जो सामने देख रहे हो, खाली खला जिसनों किया जानता है, वाईगरुजी उत्वों सी स्वास ले रहे हैं, फिर स्वासा नू छटके कि में सनमुख होया जावे, स्वालता है बनता, पौन वे चरेंदया में जदों असी सिमरन करना है, ता साचो नू देखना ते क सिमर सिमर हर कारण करना, पौन नू छटन तो बाद कर विच बैठके मालक दा नाम सुनेया जानता है, माराज सान हुकम करते ने, गुर की सेवा, गुर पगत है, विरला पाए कोई, साधी पगती त्रेगुणा विच नहीं हुंदी, त्रेगुणा विच परम्पु लिखा ह हो जान देहां, फिर कर, सैज कर, दस्मों दवार विच परमेश हो जान देहां, पौन तो वक्खो के कर बैढ़ते हां, ता उत्य साधी पगती शुरू हुंदी है, वाई गुरु जी जटी सादी पagती माराच सनु दासरे ने शुरू कित्व हो दिये वाईगरुजी जदो आपाँ सेज वीच जाके वाईगरुजी दसम दौार सेज कारथिर कारजिस्टों के हाँ उत्थे जाके बैठते हाँ फिर सादी बंद्गी शुरू होंदी है पगती शुरू हुंदी है गुर्मुख पगत जित सैज तोन उपजय बिन पगती मेलन जाए फिर मारे सन्हुकम का रिहान चोथे पद में सैज है गुर्मुख पल्लै पाए निर्गुण नाम निदान है सैज जे सोची होए जिननी देर ओ सैज तोन नाम हरताप्त ते सद गुरु परगट नहीं हुंदे वाई गुरुजी ओनी देर सारी पगती शुरू नहीं हुंदे ऐसले नाम सैज तोन ते सची बाणी मों परगट करन लेए सान गुरुदी शर्ण वेचे जाना ही पैंदा है उनवाई गुरुजी क्योंकि माराज ने हुकम कर दिता कि जो नाम गुप्त हो चुका है वो गुरुदी शर्ण वेच गया बगएर परगटी नहीं होना जो सची बाणी गुप्त हो चुकी है वो गुरुदी शर्ण वेच जान तो बगएर परगट नहीं होनी जोके जुगनू कलादा जुग केंदे होए दासरे हन माराई सनु खुकम कर रहे हन गुपता नाम वर्ते विच कल जुग कट-कट हर पर पूर रहे हा नाम रतन तिना हिर्दे प्रगटिया जो गुर सरनाई पाजबया वाई गुरु जी जे नाम परगट हो जान्दा है ता असी चोथे पद विच परवेश हो जान्दे हा सची बाणी परगट हो जान्दी है माराई गुरुबानी विच फरमोंदे हान गुपती बाणी परगट होए नानक परखले साच सोए वाई गरू जी जोदो आप नाम बंदगी करते हैं आप जी नो ही बेन की हरवरी आप जी चरनाज करते हैं कि आप जी जोदो नाम जापते हो ना आप जी ने उस वेचे त्यान जेड़ा है रखना कि थे हैं कि आप जी ने उस शब्दनों सुनना है आप जी में जाप कर रहे हुने आ, सास ग्रास वा गुरू वा गुरू आप जी ने वदे विच्छ त्यान उत्थे इटकाने आप जी ने उसनों सुनना है फिर आप जी चोत्ते पत्ते जाके विचर दें फिर मारज गेंदे तो अटी पकती शुरू ठोंदी ठीक है ना वाई गुरू जी उन जदो नाम परगट हो जानदा है सची बाणी परगट हो जानदी है ता फिर आसी नाम सुन दें हाँ हरी दी कथा सुन दे हाँ, मारज केंदे ने हर की कथा अनाह दबानी, ते मालक नू वईगरु जी फिर देख दे हाँ, उससे समय असी कर बैट के मालक दी सिफ्त सला कर दे हाँ, जदो सी कर तो भारतर रोकी विच आ जान दे हाँ, ते असी समद्रिष्टी रहना हुंदा है, सा सेवा विच हाजर होण, लई जिन्नी देर साड़ा दस्वाद्वार नहीं खोलदा, निजमेल दार नहीं खोलदा, किला नहीं खोलदा, मंदर ते गुर्दवार नहीं खोलदा, उन्नी देर सी साइध गूफा विच प्रवेश नहीं होंदे, उन्नी देर सी सनमुखो के सेव नहीं कार सकते। ऐसलेई जिन्नी देर सीनी जमेल वाईगरुजी मंदर ददार खोल के प्रवेश नहीं होंते। उन्नी देर नाम परगट नहीं होना। मारज गुर्बानी विच सानों होकम का रहान नाम राम नाम रतन कोठडी गड़ मंदर एक लुकानी उसनों हरीदा मंदर किया है वाईगरुजी हर मंदर हर का हाट है रख्या सब्द सवार तिस विच सोदा एक नाम गुर्मुख लैन सवार। उन असी स्वासना तानल है कि आगे हां एस तान द्वारा नाल एस लोक विच करम करना है नाले वपार करना है ता जो सानों नाम प्राप्त हो जागे। जद उसी त्रैगुणा तो अतीत हो जावांगी। एक जगा आप जी माराज़ द एवी हुकम जड़ है विचार करेओ पूरन जोत जगय कट में तब खालस ता है न खालस जानने। असी मान दी जोत नू आत्मा दी जोत विच मिलावना हुनता है आत्मा दी जोत दसमें द्वार दे विच है। महल मंदर का रहर का तिसमें राखी जोत अपार। उस जोत विच जिनी देर जोत नहीं मिलती उनी देर साथा जीवन मरन खंडन नहीं हुन्दा। ऐस लही सानू सेज विच जाके उस जोत विच जोत मिलावनी पैंदी है। गुर्मुख अंतर सेज है, मन चड़े अतसमें अकास, तिथे उंगन पूख है। हर अमरित नाम सुखवास, नानक दुख सुख व्यापत नहीं जिथे आतम राम प्रगास। फिर माराज एक जगा सन होकम का रहन, तुए लोचन पेखा, हाओ हर बिन आउर न देखा। असे येस लोक वेचे नाले ता करम करना होंदा है, ते नाले मालक नू मिलना होंदा है। सनमुख ते होकम वेच रहना होंदा है वाई गुरू रूप पांज प्यारे जड़े ने वाई गुरू जिथे अमरी शक देहां, आतमा ते प्रमातमा, मूल साथ जदी पेचान करवांदेहां, फिर साधे ते मालक वेच कोई अंतर नहीं रहनदा, क्योंकि यसी अपने आप जदो आमरी शक देहां, आप जीनु सारे आनू पता है वाई गुरू जी ओ सानू नाम, सिम्रन, बंदगी करण ली ओधो हुकम करतें देहां, वाई गुरू मंतर जाख करन ली कहतें देहां, पर नाल वाई गुरू जी आपनू फेर लोड़े गुरुबानी नू विचारन वाई गुरू जी गुरू जी सानू समाथ बख्षन, मारे शानू गुरुबानी जड़ी है, ओ समझन धधा वाई गुरू जी बल जडा प्राप्तो हुकम करतें देहां गुर्मुख आप छाने प्रब जैसे अवनासी फिर एसनु परपक करन वास्ते सानु उठत बैठत सोवत जागत सिम्रन जारी रखना पेंदा है तुर्दे फिर दे वाई गुरु जी अपानु नाम जपना पेंदा है कार्ज करते कीरत करते अपा मालक नु याद रखना दे सन वाँ दे विच कार्वी मुझूद है जो सानु निर्गुण विच्चों स्वास दे के जिंदा रखरेया है मारे सानु हुकम कर देहान इग्ये निर्गुण उग्ये सर्गुण केल करत बिच स्वामी मेरा रहाओ नगर में आप बाहर फुन आपन प्रब मेरे को सगल बसे र मारे सानु हुकम कर रहान पवन का वासा सुन निवासा अकल अकला तर सोई उन वाई गुरुजी आपा जो विचार कीता है उन सानु समझा रहा है हन मारे कि पौन सुन विच्चों देती जा रही है ते वाई गुरुजी आपा जो विच्चों देती जाके समा जान दी जदो सी चोथी स्टेज दे एस सोनविच जते आना लगावांगे ना जदो सी सोनविच बैठ दे आं गुरुमुद प्यारेों उस समय सी त्रैगुना तो उपर उठ जान दे त्रैपवन दी पाशा तो उपर उठ जान दे हां पौण पाणी बिसंतर अते सकार तो उपर उठ जान दे हां एस पाशा तो उपर उठ जान दे हां ओथे वाई गुरुजी एस पाशा तो वखरी पाशा शुरू हो जान दी है जिते एस लोग दी पाशा अकार पौण पाण पाणी बिसंतर खतम हो जान्दा है उत्थे सोन विच ते आने लगाऊना तेसी पॉण पाणी बिसंतर तो वक्षो जान्दे हां ते साथा का अर्जेडा है ओ आजान्दा है एस तरह आसी दूजे देख करो निकल के अपने कर जाना हुंता है एस श्रीर देविच त्रेगुण कि तवयी गुरु जी सानुए शब्ठ गुरुता का पंचा के मालकी सनमुक कर देवी आसले प्रैक्तिकल कर देजा पहला स्वास्क्राज फिर सासाज फिर रोम रोम ते उस तो बाद चोथी स्टेज ते त्रैगुना तो उपर उठके सोन विच त्यान लगाऊना हुंदा है वाईग्रुजी सोन नुचो था पद केंदे हां जिथे प्रकाशी प्रकाश है सोन साधा कार है उठे त्यान लगाऊना ते शब्द परगट हुंदा है असी बगाने करो निकल के अपने कार समा जाना हुंदा है असी तिर लोकी छाट के अपने कार पहुंचना हुंदा है जिस बारे मारज गुर बाणी विच सन्हुकम का रहान थीर कार बैसो हर जन प्यारे सत गुर तुमरे काज सवारे पहला सान। पता नहीं सी लगदा की थेर का अरकेडा है फिर जदो बानी पढ़ देते खोज दे हाते पेत लगदा है की वाईगुरुजी अफुर अवस्था नू सोन चोथा पद ते वाईगुरुजी सहज केंदे हन जित्थे असी जाना है त्रेगुणा विच सहज नहीं त्रेगुणा कालदी सरकार है जिनना समा मन कालदी सरकार दे दाइरे विच रहेगा एपंजे माननों तमाशा करके दखाऊंदे रहन दे हन त्रेगुणा विच सहज ना पाईए त्रेगुण परम पुलाए वाहिगुरुजी का खालसा, वाहिगुरुजी की फते